जहिंद तो आल रिस्पेक्टेड एस्पिरेंस ऑन बिहाफ फोगेला क्लासे मैं आप सभी का स्वागत करता हूं जैसे कि आपको पता है हमारा मेंस अडे का स्रीज चल रहा है जो टारगेट करता है रेंडमली किसी भी सब्जेक्ट से कोई भी टापिक उठाया जाता है और कोई भी से यहाँ पर हमारा मतलब है कि जो हमें लगता है हमारी टीम को लगता है जो exam wise बहुत important है वह ही टापिक आपका उठाया जाता है और यहाँ पर मैंने हमेशा का आया है द तो भी topic आपको पढ़ाया जाता है इसलिए जो beginners हैं उनको भी problem ना हो इस बात कम ध्यान देते हैं और कहीं न कहीं last में अब हम आपको एक जो slide है कि intro में क्या लिखना चाहिए बॉडी में क्या लिखना चाहिए और जो इसका निशकर्स होता है यानि कि conclusion होता है उसमें कैसे आपने देना है वो भी आपको written format में मिलेगा तो आप जो request करेंगे obviously हम लोग उसको follow करेंगे उसको मानेंगे तो हमने जो कल आपको question दिया था वो था कि under article 108 joint setting is summoned by the president but he is not allowed to preside over the joint sitting यानि कि आपको पता है एक संयुक्त सत्र के बारे में बात की गई है समिधान में जो कि अनुच्छित 108 में बताया गया है और उसमें ये भी बताया गया है कि जो इसको इसका जो आहवान करेगा यानि कि इसको बुलाएगा वो राष्टपती बुलाएगा परन्तु जब य राष्टपती नहीं करेंगे बकायर स्पीकर करेंगे लोगसभा के स्पीकर करेंगे मतलब राष्टपती नहीं करेंगे तो कोशन यही पुछा गया है कि जब राष्टपती संयुक्त सत्र को बुलाते हैं तो वो अध्यक्षता क्यों नहीं करते हैं ऐसा क्यों आपने बतान को देखे संयुक्त बैठक जो है किसी विधेक के पारित होने को लेकर दोनों सद्नों के बीच गतिरोध को हल करने के लिए समिधान द्वारा प्रदान की गई एक असधारन मशिनरी है देखे कभी कोई गतिरोध हो जाता है गतिरोध का मतलब है यहाँ पर जैसे मानते हैं कोई विधेक है वो लोगसभा में पारित हो गया है फिर वो राज्यसभा में पारित नहीं हो पा रहा है या राज्यसभा से पारित हो गया है परंतु वो लोगसभा में पारित नहीं हो पा रहा है और कही न कहीं ऐसा प्रतीत होता है कि यह जो विधेक है यह समाज के लिए बहु आलने के लिए सन्युकत सत्र या सन्युक्त बैठक का एक नियम दिया गया है, समिधान के दुवारा अनुच्छित 108 में भाटाया गया है, और यहाँ पर आप देखेंगे , आपको एक बात दीखें कि ये एक असधारन मशियनरी है असधारन मतलब है, देखे साधारन का मतलब होता है, अगर ये साधारन है तो वो हर समिधान, हर देश के समिधान में आपको दिखेगा परन्तु असधारन का मतलब है कि ये जो नियम है ये आपको कहीं कहीं पर दिखेगा जहां पर गुंजाईश होती है कि जो विधैक हैं वो कही ना कहीं फस जाते हैं क्योंकि कभी-कभी एहम की बात हो जाती है क्योंकि आप जानते हैं भारत में अलग-अलग धर्म के लोग हैं और उन धर्मों में भी-कभी जातियां काफी पाई जाती है तो जब इतनी भिन्नताएं होती है तो वो धार्मेक बाते या जो भिन्नताएं है वो कभी न कभी एक आदमी के जो विधाय का बनाने वाली प्रक्रिया होती है जो law making process होती है उसमें दिखाई देती है तो इसलिए भारत की इतनी भिन्नताओं को मद्दे नजर रखते हुए ए यहां पर आप देख पा रहे होंगे एक traffic jam लग गया है यानि कि यहां पर अब यह जो traffic है जो पहले चल रहा था अब traffic jam की वज़े से यह रुख गया है तो यही सिद्धान्त इसके इसमें भी लागो होता है कि यहां पर जो विधायक चल रहा था वो रुख गया है ठीक है त तो तीन situation हम देख लेते हैं क्या-क्या है देखे सबसे पहली जो है कि एक विधेक जो है दूसरे सदन से रोग दिया गया है यदि विधेक को दूसरे सदन दुआरा अस्विकार कर दिया जाता यानि कि लोग सभा से पारित हुआ परंतु राज्य सभाने से अस्विकार किया या राज्य सभा से पारित हुआ लोग सभाने से अस्विकार किया दूसरे देखेंगे यदि विधेक में किये जाने वाले संचोधनों के संबंद में अंतता सदनों में असमती बन गई है यानि कोई विधेक है उसमें कोई संचोधन की बात है अब संचोधन को लेके दोनों सदन आपस में लड़ गया है तब भी एक गतिरोत की उत्पन हो जाती है और तीसरा देखते हैं यदि दूसरे सदन द्वारा विधेक को पारित की बिना विधेक की प्राप्ति की तारीक से 6 महीने से अधिक समय वितीत हो गया है यानि कि मान लिजे एक सदन से दूसरे सदन में विधेक गया है और दूसरे सदन ने उसमें कोई प्रतिक्रिया जो होती है वो जाहिर नहीं की है मतलब ना वो हां कह रहा है ना कह रहा है और जो विधेक है उसको 6 मां से जादा हो गया है तो ऐसे विधेक के लिए जिसे 6 मां से जादा हो गया है और प्रतीत होता है कि ये व मानिनी राष्टपती द्वारा तो ये तीन सितिया हैं जो एक आधार बनती हैं ये संयुक्त बैठक का आहवान कराने के लिए जो कि राष्टपती करते हैं तो आगे देखते हैं अब दियान से देखेंगे कि जो हमने भी तीन सितिया देखी तो उप्रुक्त तीन सितियों में राष्ट्रपती देखे अभी वर्तमान में हमारे राष्ट्रपती कौन है दुरौपती मुर्बुजी तो राष्ट्रपती विध्यक पर विचार विमर्ष और मतदान के उद्देश से दोनु सदनों को संयुक्त बैठक में बुला सकते हैं तो बुलाएगा कौन याद रखेंगे राष्ट्रपती ये बात याद रखेंगे अब देखे यहाँ पर आपको एक बात समझनी है कि हर विध्यक पर संयुक्त बैठक नहीं की जा सकती है अब हर विध्यक से क्या तातपरी है मेरा पहले हमें इसका उत्तर जानने के लिए ये समझना पड़ेगा कि विध्यक के कितने प्रकार होते हैं तो जो विधेक होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, एक होता है और्डिनेरी यानि की साधारण, एक होता है फिनांशल यानि की विध्तिय, एक होता है मनी यानि की धन विधेक, और एक होता है constitutional amendment यानि की सम्विधानिक संचोधन विधेक. तो दिखे कि कब संयुक्त बैठक की जाएगी जब विधेक सामानी होगा या विधेक विधी होगा जिसे हम इंग्लिश में सामानी को कहते हैं और विधी को कहते हैं financial बिल और ये भी याज रखेंगे अगर जो विधेक है वो धन विधेक है यानि कि money bill है या सम्विधान संचोधन यानि कि constitutional amendment से संबंधित bill है तो उसमें आप अनुच्छेद 108 यानि कि संयुक्त बैठक नहीं बुला सकते यह point आपने बिल्कुल याद रखना है तो कभी-कभी प्रश्ण बन जाते हैं इससे तो मुझे अमीद है यह आप समझ पाया होंगे तो इस slide से हम क्या सीखें कि जो विधेक होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं और हमने यह भी देखा कि अनुच्छेद 108 का अहवान केवल दो ही जो विधेक हैं उन पर किया जा सकता है पहले साधारण दूसरे विद्तिये नेक्स देखते हैं अब देखें जो यह जो आप देख रहे होंगे यह side में आपको जो दिख रहे हैं यह वरतमान में हमारे लोगसभा के speaker है जिनका नाम है ओम बिल्ला सहब जो है अब यहाँ पर हमने क्या देखना है कि लोगसभा के जो अध्यक्ष होते हैं वो जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करते हैं कौन लोगसभा के speaker होते हैं मतब सबसे पहले जो प्राथमिक्ता दी जाती है संयुक्त बैठक की वो दी जाती है लोगसभा के speaker को ज उनको बुलाया जाएगा, मानते हैं वो भी नहीं है, फिर किसको बुलाया जाएगा, फिर राज्यसभा के deputy chairman, क्योंकि राज्यसभा के जो chairman होते हैं, वो उपराष्टपती होते हैं, तो उनको नहीं बुलाया जाता है, deputy chairman को बुलाया जाता है, राज्यसभा के, और मानते हैं वो भी नहीं है, फिर जितने भी संयुक्त बैठक में, जितने भी सदस्य हैं, फिर वो एक majority के हिसाब से निर्ने लेते हैं, कि जो संयुक्त बैठक है, उसमें कौन अधिक्ष्था करेगा, उन्हीं में से एक वेक्टि का वो नाम दे देते हैं, तो यह जो सीरीज मैंने आपको बताई है, पहले स्पीकर, फिर डिप्यूटी स्पीकर, फिर डिप्यूटी चेर्मेन, राज्यसभाका, फिर उन्हीं में से कोई सदस्य, यही बात बता रखिए यहाँ पर, तो मुझे उमीद हैं यह आपको समझ में आया होगा, तो प्राथ्म पती की जो भूमिका होती है, वो काफी हद तक गयर राजनितिक होती है, देखे समझिए, गयर राजनितिक से यहाँ क्या तार्परी है, जादा तर जब आप समीधान पढ़ेंगे तो आपको दिखेगा, कि जो हमारे अनुच्छे 53 में एक बात लिखी गई है, आर्टिकल 53 म चुनाओ होता है, तो वहाँ पर चुनाओ प्रत्यक्ष रूप से नहीं होता है, डारेक्ट इलेक्शन्स नहीं होते हैं, इंडारेक्ट इलेक्शन्स होते हैं, राज्च्छपती के चुनाओ में जो भाग लेते हैं, अगर आप देखेंगे, तो आपको पता होना चीए, लो विधान सभाई, जो केंदर शाचित प्रदेशों में विधान सभाई होती हैं, उनके जो निर्वाचित, I repeat, underline करिएगा, निर्वाचित सदस्य जो होते हैं, वो भाग लेते हैं, तो हमें क्या पता चलता है, कि राश्टपती के चुनाओं में प्रत्यक शुरूप से हर व्यक होता है, तो पहली बात आँ समझ पाया होंगे, यह राश्टपती जो है, राजनितिक स्तर पर अगर उसे देखा जाए, यानि कि कानूनी प्रक्रिया में उसे देखा जाए, तो उसका उतनी भूमिगा नहीं होती है, जितनी प्रधान मंतरी की होती है, पहला पॉइंट, यह पर यह बताया गया है, कि यह राजनितिक है, और दूसरना, और जो हमारी संयुक्त सत्र होता है, वो एक राजनितिक घटना है, संयुक्त सत्र क्यों हो रहा है, कोई विधेक पारित नहीं हो पा रहा है, और विधेक किसको, विधेक जब पारित हो जाता है, तो वो क्या बना तो अगर डिगरी की बात की जाए प्रतिनित्य जो प्रतिनित्यु करता है लोगों का उजआ प्रधानमंत्री करता है या जो सदस्थ्ध से है यानि कि जो संक्षड है और यहीं से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि जब यगता देखेंगे अनुचहित 58 में पता चलेगा राष् राश्ट्रपती सांसद नहीं होते हैं और ये भी याद रखेंगे परंतु संसद का एक अभिन भाग होते हैं राश्ट्रपती याद रखेंगे राश्ट्रपती सांसद नहीं होते हैं पर संसद का अभिन अंग होते हैं बिना उनके हस्ताक्षर के जो बिल है यानि कि जो परन्तु जो संयुक्त सत्र है वो एक राजनीति घटना है तो इस वज़े से जो जो बैलेंस नहीं बन रहा है इस वज़े से इनको अध्यक्ष नहीं बनाया जाता है अब देखे जो भी मैंने आपको पढ़ाया आप उसको मीन्स राइटिंग में रखते हैं तो देखे इंट्रो में आपने थोड़ा संयुक्त बैठक के बारे में बता देना है आप देख पा रहे होंगे कि संयुक्त बैठक किसी विध् संयुक्त सत्र के बारे में बता देना है और आगे क्या देखना है संयुक्त बैठक में से संबंधित प्रावधानों को अनुछेद 108 के तहत परिभाषित किया गया है अब देखो परिभाषित अगर आप यह लिख देता है किस अनुछेद में किया है तो अनुछेद 108 है तो अगर आप 108 अनुछेद को नहीं दर्शाते हैं तो marks उतने नहीं मिलेंगे क्योंकि किसी वेक्ति है जो आपको competitor है जो आपके exam में बैठा है उसने अनुछेद 108 लिखा हुआ है तो आपने 108 लिखना है अगर कोई सम्विधानिक बाते होती है तो सम्विधान कियों किस भाग में है किस अनुछेद में है तो अगर आप लिखते हैं तो आपके marks बढ़ते हैं तो इंट्रों आप देख पा रहे होंगे कि इंट्रों को हमने short रखना होता है यह आपने देखा है अब हम बात करते हैं बॉड़ी की बॉड़ी में ज्यादतर हमने देखा है कि मेन मुद्दा है तो आभान कौन करता है राष्ट पती राष्ट पती की भूमी का काफी हद तक गयर राजनितिक है वो मैं बता चुका हूँ इनकी भूमी का ज्यादतर क्या होती है गयर राजनितिक है मतलब यह एक कारिपालिका के परमोक होता है जैसे यह appointment कराते हैं जज की नियुक्ति करा इस तरह के काम इनको दिये गए है और संसत की संयुक्त बैठक एक राजनीतिक घटना है यह गैर राजनीतिक है और बैठक क्या है राजनीतिक है तो यह जो संतुलन बन नहीं रहा है यह संतुलन कहा है राष्टपती गैर राजनीतिक और बैठक राजनीतिक तो यह जो संतुल बन नी रहा है इसी वज़ से नहीं बढ़ाय जाता है जहां सरकार की नीतियां और कानून पर चर्चा और बहस होती है सरकार की नीतिया और जो कानून पर चर्चा बहस होती है वो होती है इसमें यदि हम राश्टपती की योगिता पर विचार करते हैं तो हमें पता चलता है कि भारती समिधान के अनुच्छेद 58 के तहट, योगिता कहा है, 58 में, ये बाद याद रखेंगे, देखें मैंने इसको highlight किया है, 58, योगिता कहा है, 58, तो इस तरह का आपको पता होना चाहिए, अनुच्छेद, जादे माक्स मिलेंगे, और इसको highlight करवा देना, आप दूसरी प राष्टपती सांसद नहीं होता है, ये बाद याद रखेंगे, ठीक है, जब आप अनुच्छेद 58 पढ़ेंगे, 58 पढ़ेंगे, तो आपको दिखेंगा कि उसकी योगिता लोगसभा के सद्ध से के बराबर होनी चाहिए, परंतु ये नहीं लिखाया कि उसे लोगसभा का सद्ध से होना अनिवारी है, यानि कि राष्टपती सांसद नहीं होता है, तो 58 में ये बाद लिखेंगे, बलकि वह संसद का एक अविभाज्य अंग है, मतलब inseparable पार्ट है, क्योंकि अगर कोई भी विधेक कानून कैसे बनता है, लोगसभा में पारित, राज्यसभा में प जादा भूमिका होती है, तो ये जो कारण है, इस वज़े से हम कह सकते हैं, कि कहीं न कहीं, ये जो हमने पॉइंट लिखे हैं, अब अंत में हम इसी के अधार पर क्या निकालेंगे, जो इसका रस है, जो लास में निचोड निकालेंगे, ठीक है, अथा संयुक्त सत्र की qualification है, मतलब क्या होना अनिवारी है, तो अनिवारी क्या है, सुद्सी होना आभिशख है, इसलिए तो राज्य सबा के जो chairman है उनको भी नहीं बठाया जाता है joint setting में क्यों क्योंके वो भी तो उपराष्टपती है उपराष्टपती भी सांसद नहीं होता है तो अंत में हम conclusion देखेंगे conclusion क्या निकालते हैं क्योंके conclusion हमेशा end में आता है तो शुरुवात ऐसी कन्नी है तो अंत में हम कह सकते हैं कि राष्टपती एक कारीकारी का प्रमुख यानि कि अनुच्छेत 13 में आप देखो करें कि वो executive head होता है कहां लिखा है अनुच्छेत 13 अनुच्छेत जरुब बताने है कारीकारी का प्रमुख अनुच्छेत 13 एसे bracket में जाता है जो अतहा कार्य में इस अंतर के कारण राष्ट पती को संयुक्त बैठक की अध्यक्ष्टा करने के अनुमती नहीं है अनुच्छेत 108 तो यहां से आपका एंड हो गया अब दिखें आप खुद देखेंगा आपको यह पसंद आया होगा तो जब आपको पसंद आया है तो जो चेक करेगा उसको भी कितना पसंद आएगा तो आप कोशिश करिए जब भी समयधानिक बाते होती है तो उसमें अनुच्छेत अगर है उससे संबंदित उन अनुच्छेतों को लिखना अनिवारी है अब प्रश्ण है क्या सर इतना अनुच्छेत हमें याद होंगे जितने भी हम आपको यह दे रहे हैं मेंस राइटिंग दे रहे हैं इतना बस याद कर लीजिए बस एक्जाम देने चाहिए और अब भरुसा रखे एक्जाम दे के आईएगा फिर बात करेंगे मैंने हमेशे कहा है तो देखें यहां से मैं कहना चाहता हूं कि जैसे कि टी ओ रेटी ओ की आपको पता ही है कि तीन पेपर होते हैं तीनों के लिए हमने क्या कर रखा है टेस सीरीज बना रखी है जो इंडिविजुली अगर आप लेते हैं तो 2999 की पढ़ती है और तीनों को अगर आप एक साथ लेते हैं तो 7999 की पढ़ती है अब जब आप तीनों कॉमबो प्राइस लेते हैं तो उसमें फायदा क्या है आपको कि उसमें आपको जो अकाउंट सेक्षन है जो चैप्टर वन से एट है उसमें डीप डिसकेशन दिया जा रहा आपको प्लस आपको नोट्स भी शेर किया जाएंगे तो मैं परसलिली कहना का है जो प्रीमियम लेक्टर का है उसमें आपको स्टडी मेटेरियल दिया जाएगा लेक्टर दिये जाएंगे बड़ उसमें टैसरी नहीं होती है तो वह भी आप पर्चस कर सकता है एक विल कॉस्ट यू 2999 और देखे यह हमारा टेलिग्राम चैनल है आप इसमें जोइन कर रही है तो मुझे उमीद है आपको मेरा यह लेक्टर पसंद आया होगा जय हंद